नमस्कार दोस्तों, एकादशी की पूजा विधि आज हम आपके साथ बताएंगे। श्री शिवाय नमस्तभ्यम। हम सबसे पहले चौकी रखेंगे, चौकी के ऊपर कलश की स्थापना करेंगे। कलश पर पांच पत्ते रखे हैं, पान के, आम के, जो भी रखना चाहें रख दें। गणेश जी की स्थापना करेंगे तो देखिए गणेश जी को पान के पत्ते के ऊपर स्थापित किया है। साथ में हमने विष्णु भगवान की प्रतिमा रखी है, आप भी रख सकते हैं। और साथ ही में हमने दीपक के लिए भी स्थान दे दिया है, तो दीपक को रख देंगे। शंख की जरूर स्थापना करें क्योंकि विष्णु भगवान के साथ शंख होना चाहिए। धूप दीप अर्पित कर दिया है यहाँ पर हमने। अब हम पूजा करना शुरू करेंगे। आप लोग सरल विधि से पूजा देख लीजिए किस तरीके से करते हैं। हर एकादशी पर इसी तरीके से पूजा होती है। सर्वप्रथम हम दीपक की पूजा कर लेंगे। दीपक को हल्दी कुमकुम अर्पित करेंगे। अब हम सबसे पहले गणेश जी की पूजा करेंगे। गणेश जी को जल से स्नान करवाएंगे। कलावा, वस्त्र रूपी कलावा पहनाया है, चंदन और रोली का तिलक किया है, अक्षत अर्पित किए हैं। आप चाहें तो एकादशी पर आप तिल का भी उपयोग कर सकते हैं। दुर्वा अर्पित की है, फूल अर्पित करें, इत्र लगाएं। इस तरीके से गणेश जी को पूरी तरीके से उनकी पूजा अच्छी विधि विधान से करें। एक पुष्प हमने चढ़ाया है नीले कलर का, लाल पुष्प हो तो लाल चढ़ाएं। अब विष्णु भगवान को हम चंदन अर्पित करेंगे, चंदन लगाएंगे, अक्षत चढ़ाएंगे, धूप दीप चलाएंगे और तुलसी की मंजरी जरूर चढ़ाएं। तुलसी जरूर चढ़ाई जाती है। तो देखिए तुलसी चढ़ा दी है हमने, फूल चढ़ा दिए हैं यहाँ पर पीले लाल जो फूल आपके पास हो वह फूल चढ़ाएं। विष्णु भगवान को गुलाब के फूल प्रिय हैं तो गुलाब के मिल जाएं तो गुलाब के भी चढ़ाएं। साथ में हम कलश की भी पूजा करेंगे। तो देखिए कलश पर भी हमने हल्दी कुमकुम चढ़ा दिया है। अब विष्णु भगवान को वस्त्र रूपी कलावा पहना देंगे। आपके पास अगर पीला वस्त्र हो तो वो भी आप अर्पित करें विष्णु भगवान को, और साथ में लक्ष्मी माता की प्रतिमा हो तो वो भी आप यहाँ पर स्थापित करें। अब देखिए यहाँ पर मैंने जो भी देवी देवता और भी खड़े हुए हैं उन्हें भी हमने तिलक कर दिया है। अब हम सभी भगवानों पर फूल अर्पित करेंगे और इस तरीके से पूजा की विधि को संपन्न करेंगे। अब हम इसके बाद कथा पढ़ेंगे। तो कथा पढ़ने के लिए हमें एकादशी की कथा चाहिए। साथ में हम मुखवास के लिए एक पान के पत्ते पर सुपारी लौंग अर्पित करेंगे और भोग के लिए केले जरूर होने चाहिए विष्णु भगवान की पूजा में, तो केले अर्पित करें और मौसम के हिसाब वो अर्पित करें। और साथ में पंचामृत का भी मैंने भोग लगाया है। अगर आप, आप व्रत हैं तो आप व्रत का भोग लगाएं। व्रत में जो सामग्री बनाते हैं, मैंने देखिए साबूदाने की खीर बनाई थी, वो भी भोग में लगा दी है। और कुछ देखिए सभी चीज़ों में आप तुलसी पत्र अवश्य डालें। ये है पंजीरी, तो पंजीरी का भी भोग लगाया है यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर मैंने उसी में भी तुलसी का पत्ता डाल दिया है। और देखिए अब हम पूजा करेंगे, आरती करेंगे। कथा पढ़ने के बाद आरती अवश्य करें और ओम श्री नारायणो नमः का पाठ जरूर करें। इससे आपकी हर समस्या का समाधान मिलेगा। एकादशी का व्रत बच्चे, बूढ़े और सुहागिन महिलाएं भी कर सकती हैं। जो इच्छा के अनुसार व्रत रखता है आप पूजा जरूर करें। आप व्रत नहीं भी रखते हैं तो पूजा जरूर करें। दक्षिणा भी मैंने अर्पित की है, दक्षिणा भी थोड़ी बहुत अर्पित करना चाहिए। और अगर इस एकादशी को आप किसी को दान में देना चाहते हैं, किसी के लिए आप एकादशी का व्रत करना चाहते हैं तो वो भी बहुत ही उत्तम माना जाता है। कोई दुखी है, कोई परेशान है, किसी का एक्सीडेंट हो गया या किसी भी कारणवश कोई परेशान है, तो उसे आप अपनी एकादशी का व्रत का जो भी है आप उसे दें दान में। एकादशी व्रत आप उसके नाम का करेंगे तो उसको तो जीवन में सुधार मिलेगा ही, साथ में आपको भी उसका पुण्य मिल जाएगा। आप लोग को हमारे चैनल पर पूजा पाठ, कथा कहानी और ऐसे कई उपाय मिलेंगे जो आपके जीवन को सार्थक बना सकते हैं दोस्तों। तो आप लोग को ये पूजा कैसी लगी और भी कई प्रश्न हो तो हमसे पूछिएगा कमेंट बॉक्स में। जल्दी जल्दी मैं ये वीडियो बनाया है, कोई गलती हो कोई क्षमा करें हमें, ऐसी त्रुटि हो गई हो तो। आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, सवाल जरूर पूछिएगा। हर एक पूजा पाठ हम अपने चैनल पर डालेंगे, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर भी कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तभ्यम, ओम नमः शिवाय।